वर्जबायट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है केमसे हैं केमसी कैंसर इंस्टिट्यूट उत्री भारत का आधुनिक्तम सुविधाओं से यूग्द चिकित सा संस्थान बागपत रोड मेरट उत्रखन के चमोली जिले में हुई जल पिले से 174 लोग अभी भी ला पता हैं इनमें से टनल में फसे हुए करीब 35 मजदूरों को निकालने की कवायद जारी है वही 32 शब निकाले जा चुके हैं इनमें से 8 की शनाखत हो गई है बुद्वार को चौथे दिन भी राहत बचाप का रह जारी है वही मंगलबार को रात भर टनल से मलबा हटाने का कार रह चला इस दौरान ड्रॉन की भी मदद ली गई बताया जा रहा है कि अभी टनल से मलबा हटाने में और समय लगेगा इस बीच मेरटवासियों के लिए आज सुबह एक अच्छी खबर आई है यहां से गए 10 लोगों के सुरक्षित होने की खबर आई है आज उनके परीजनों ने मिठाई बाट कर अपनी खुशी का इजहार किया हाँ इस दोरान ये मलाल जरूर रहा कि दो दिन से उन लोगों को खाने के लिए कुछ नहीं मिल रहा है इन लोगों ने प्रिशाशन से गुजारिश की कि उनके खाने में मेरट तक पहुचाने का कुछ बंदोबस्त कर दिया जाए आई ये बात करते हैं चमोली में फसे हुए लोगों के परिजनों से कि आप देखो बहुत खुशी का माहूल है कि देखो बात हो गया है दिल को थोड़ा सकुन मिल गया कि वह सही है अनीदा परजबती वाइफ आप सौंपल परजबती आपके कौन गयप था आपके मेरे भाई थे वह आज क्या आपको पर सुचना ही है जो वहां पे गये में हैं लड़के उनमें से एक लड़का है बालक राम उसने फोन किया है भाई सोरब को तो उसने कहा कि भाई हम ठीक ह हैं और लेकिन दिक्कत यह है कि हमें खाने के लिए कुछ नहीं मिल प्रह रहा है दो दीन हो गए हैं पर साचन होगे हैं तोड़ी सी की मदद तोर कर दे हैं लोगों की और घर तक यहां तक कितने लोग हैं दसके दस ठीक हैं हमारी टीम के सारे लोग ठीक हैं आपकी बात हुई उसे हैं मल भाइस औरफ की हुई हैं अभी साड़े ग्यारे बजे करीब सब की बात हुए हैं कितना आपको बहुत रिलेक्स हो रहा है और इसमें मेडिया ने बहुत खुशी का महौल है देखो बहुत ज्यादा परेशान थे लेकिन अब बोर्ट ठीक है फिर्कुल सही है फर्स्ट बाइट की रिपोर्ट